सो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय शंकर चौहान स्वागत करता हूं आप सभी का इस ज्ञान गंगा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ट्रेन नंबर जीरो चौरानवे नब्बे गोरखपुर ahmedabad स्पेशल ट्रेन के बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। और ये ट्रेन दोस्तों वाया वाराणसी चलाई जाती है और यहाँ पे इस ट्रेन की आपको सारी जानकारी दूंगा, जैसे कि ये ट्रेन कौन से स्टॉप पे कितना बजे आपको पहुँचाती है, किस क्लास में आप टिकट लेते हैं तो कितना किराया लगने वाला है। इस वीडियो के माध्यम से आप इस ट्रेन की सारी जानकारी ले पाएंगे। दोस्तों ये जो वीडियो बनाई जा रही है ये एक हमारे व्यूअर्स हैं जिनका नाम है सोनू वर्मा और इन्होंने कमेंट्स में कहा था कि गोरखपुर टू अहमदाबाद वाया वाराणसी पर वीडियो बनाइए और इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप भी किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग से मेरी एक छोटी सी गुजारिश रहेगी कि अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों इस ट्रेन की सारी डिटेल्स की हम बात करते हैं। यहाँ पे दोस्तों इस ट्रेन की डिटेल्स की बात की जाए तो इसका ट्रेन नंबर जीरो चौरानवे नब्बे गोरखपुर एडीआई यानी ahmedabad स्पेशल ट्रेन है। और इस ट्रेन में दोस्तों सभी तरह के क्लासेस दिए गए हैं, केवल फर्स्ट एसी को छोड़ के। यहाँ पे आपको टू सीटिंग मिल जाएगी, स्लीपर मिल जाएगा, थ्री टीयर मिल जाएगा, टू टीयर मिल जाएगा, आप इन सभी में टिकट ले सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों ये जो ट्रेन है ये इसके टोटल 20 स्टॉप होने वाले हैं और ये 20 स्टॉप ये ट्रेन 30 घंटा 40 मिनट में अपनी दूरी को तय करती है। इस ट्रेन की दोस्तों अगर औसत स्पीड की बात की जाए तो तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से ये ट्रेन चलती है और फाइनली अपनी दूरी को तय करती है 30 घंटा 40 मिनट में। यहाँ पे दोस्तों इस ट्रेन में अगर किराए की बात की जाए तो अगर आप चालू में टू सीटिंग में आप इसका टिकट लेते हैं तो चार सौ दस रुपये, अगर आप स्लीपर में लेते हैं तो छः सौ पैंसठ रुपये। इसके अलावा दोस्तों अगर आप थ्री टीयर में लेते हैं तो सत्रह सौ पचहत्तर रुपये और अगर आप इसका टिकट लेते हैं टू टीयर में तो आपको पड़ने वाला है दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये। इस ट्रेन में दोस्तों तत्काल की भी सुविधा दी गई है। बहुत सारी जो स्पेशल ट्रेन चालू की गई है उनमें तत्काल की सुविधा नहीं दी गई है, लेकिन इस ट्रेन में तत्काल की भी सुविधा है और आप इनमें तत्काल टिकट ले सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर इस ट्रेन में तत्काल के किराए की बात की जाए तो अगर आप चालू में लेते हैं तो चार सौ पच्चीस रुपये लगने वाला है। इसके अलावा अगर आप स्लीपर में लेते हैं तो आठ सौ साठ रुपये और अगर आप थ्री टीयर में इसका तत्काल टिकट लेते हैं तो आपको पड़ने वाला है इक्कीस सौ पंचानवे रुपये। वहीं अगर आप टू टीयर में लेते हैं तो इकतीस सौ रुपये का फेयर आपका जाने वाला है, इकतीस सौ रुपये का आपका किराया लगने वाला है। यहाँ पे दोस्तों अगर इस ट्रेन की समय सारणी की बात की जाए तो ये जो ट्रेन है दोस्तों ये सप्ताह में केवल एक दिन छोड़ के, जो कि मंगलवार, सप्ताह में ये पूरे दिन चलाई जाती है मंगलवार को छोड़ के, और आप किसी भी दिन इस ट्रेन से सफ़र कर सकते हैं जो कि मंगलवार को छोड़ के। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन के स्टॉपेज की बात करते हैं तो ये ट्रेन के टोटल 20 स्टॉपेज दिए गए हैं, जो कि गोरखपुर से अहमदाबाद तक का ये स्टॉप है। और यहाँ पे दोस्तों जो मेन मेन स्टॉपेज हैं वही मैं आपको बताने वाला हूँ, वरना वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों मैं स्टेशन के बारे में आपको बताता हूँ। दोस्तों ये जो गाड़ी है ये गोरखपुर जंक्शन से इक्कीस बज के तीस मिनट पे निकलती है, यानी शाम को नौ बज के तीस मिनट पे। अगला दोस्तों जो इसका स्टॉप होता है वो होता है डोरिया सदर, और डोरिया सदर दोस्तों ये गाड़ी आपको पहुंचाती है बाईस बज के पच्चीस मिनट पे और यहाँ पे पाँच मिनट के लिए ठहराव लेती है और पचास किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये ट्रेन तय करती है। देवरिया सदर के बाद दोस्तों इस ट्रेन का जो अगला स्टॉप होता है तीन नंबर, वो होता है मऊ जंक्शन, और बीच में कई सारे बेलथरा रोड, इंदारा वगैरह आते हैं। इन स्टॉप पे ये ट्रेन नहीं रुकती है, ये ट्रेन डायरेक्ट आपको मऊ जंक्शन पहुंचाती है। मऊ जंक्शन में दोस्तों इसकी टाइमिंग होती है रात को ग्यारह बज के पचास मिनट यानी तेईस बज के पचास मिनट पे, और पाँच मिनट के लिए ठहरा और पाँच मिनट के लिए ये ट्रेन यहाँ पे ठहराव लेती है। मऊ के बाद दोस्तों ये ट्रेन अपने सफ़र की तरफ रवाना होती है और यहाँ से जब ये ट्रेन निकलती है तो दुल्लहपुर औड़िहार जंक्शन होते हुए ये ट्रेन निकल जाती है वाराणसी, और बीच में इस ट्रेन का कहीं भी स्टॉप नहीं दिया गया है। मऊ के बाद डायरेक्ट ये वाराणसी जंक्शन पे रुकती है और यहाँ पे इसकी टाइमिंग हो जाती है रात के दो बज के, और यहाँ पे दोस्तों ट्रेन तीस मिनट के लिए ठहराव लेती है। तो दोस्तों वाराणसी जंक्शन से ट्रेन काशी होते हुए, मिर्ज़ापुर होते हुए, चुनार होते हुए निकल जाती है प्रयागराज छिवकी, और बीच में यहाँ पे कहीं भी इसका स्टॉप नहीं दिया जाता है। और यहाँ पे ट्रेन पहुँचाती है सुबह के पाँच बज के पच्चीस मिनट पे। गाड़ी दो मिनट यहाँ पे ठहराव लेती है और तीन सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय करती है। और इस ट्रेन को दोस्तों वाराणसी में ही दूसरा दिन लग जाता है। ठीक है, अब यहाँ से ट्रेन अपने सफ़र की तरफ रवाना होती है और निकलती है सतना मैहर होते हुए, कटनी होते हुए ये ट्रेन पहुँचती है आपको बीना जंक्शन। बीच में तीन चार स्टॉप आते हैं और बीना जंक्शन दोस्तों इस ट्रेन का ग्यारह नंबर स्टॉप होता है। ट्रेन चौदह बज के पैंतालीस मिनट पे पहुंचती है और यहाँ पे ये ट्रेन आपको दस मिनट के लिए ठहराव लेती है और आठ सौ पंचानवे किलोमीटर की दूरी तय करती है। दोस्तों बीना जंक्शन से ये ट्रेन निकलती है अपने सफ़र की तरफ और यहाँ से ट्रेन आपको पहुँचाती है विदिशा संत हिरदास रामनगर उज्जैन जंक्शन। उज्जैन जंक्शन दोस्तों इस ट्रेन का चौदह नंबर स्टॉप होता है और यहाँ पे ये ट्रेन उन्नीस बज के पचपन मिनट पे पहुँचाती है, पाँच मिनट ठहराव लेती है, बारह सौ इकहत्तर किलोमीटर की दूरी तय करती है। अब दोस्तों उज्जैन से ये ट्रेन अपने सफ़र की तरफ रवाना होती है और ये पहुंचती है नागदा जंक्शन, इसके बाद रतलाम जंक्शन। रतलाम जंक्शन दोस्तों यहाँ पे ट्रेन की टाइमिंग होती है बाईस बज के पंद्रह मिनट और ट्रेन यहाँ पे दस मिनट के लिए ठहराव लेती है और यहाँ पे ये ट्रेन बाईस बज के पंद्रह मिनट मतलब दस बज के पंद्रह मिनट पे ये ट्रेन पहुँचती है। रात को दस मिनट के लिए यहाँ पे रुकती है, तेरह सौ तेरह किलोमीटर की दूरी तय करती है। यहाँ से ट्रेन दोस्तों निकलती है अपने सफ़र की तरफ और यहाँ पे दोस्तों ये ट्रेन पहुँचती है दाहोद। दाहोद के बाद इसका अठारह नंबर स्टॉप आता है छायापुरी। छायापुरी के बाद उन्नीस नंबर स्टॉप आता है आनंद जंक्शन। आनंद जंक्शन दोस्तों ट्रेन आपको पहुंचाती है दो बज के चौंतीस मिनट पे और यहाँ पे ये ट्रेन दो मिनट के लिए ठहराव लेती है, पंद्रह सौ निन्यानवे किलोमीटर की दूरी तय करती है। सो दोस्तों जैसे ही ये ट्रेन आनंद जंक्शन से रवाना होती है, निकलती है अपने अगला स्टॉप की तरफ, जो कि इसका लास्ट स्टॉप होने वाला है अहमदाबाद जंक्शन। और ट्रेन जब आनंद जंक्शन से चलती है एक से डेढ़ घंटा, तो सभी यात्री तैयार हो जाते हैं उतरने के लिए, क्योंकि इस ट्रेन का लास्ट स्टॉप होता है। फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो में यही उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।